दोस्तों सुबह सुबह अगर नाश्ता बनाने में बिल्कुल देर हो जाए तो झटपट से पाँच मिनट में बनने वाला ये इजी नाश्ता एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही आसानी से बनता है और बहुत ही हेल्दी है। इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ लेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा और इसमें डालेंगे पहले एक कप पानी और इसे डाल करके अच्छे से हम लोग चला लेंगे। चलाने के बाद इसमें हम लोग अभी पानी कम है, आधा कप और पानी डालेंगे और इसे बिल्कुल अच्छी तरह से हम लोग चलाते हुए एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। बैटर हम लोग ऐसा बनाएंगे जिसके अंदर थोड़ा सा भी लम्स ना हो और बिल्कुल गाढ़ा, न ज़्यादा गाढ़ा और न ज़्यादा पतला हमारा बैटर बन कर के तैयार होगा। यहाँ पर आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डालने के बाद इसे अच्छे से हम लोग चला लेंगे और चलाते हुए देखिए बिल्कुल हमारा स्मूथ बैटर बनकर के तैयार हो गया है। अब यहाँ पर इसे थोड़ा चटपटा बनाने के लिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच खड़ा जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। इसके साथ डालेंगे कुछ कटे हुए गाजर, शिमला मिर्च और प्याज। इस आप लोग इसे देख सकते हैं, मैंने बहुत फाइन चॉप नहीं किया है, थोड़ा बड़े-बड़े टुकड़े रखे हैं, जिससे हमारे नाश्ते के अंदर जब इसका क्रंचीनेस सब्जियों का आता है तो नाश्ते का स्वाद और भी दुगना हो जाता है। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये नाश्ता बिल्कुल हेल्दी बन कर के तैयार हुआ है, क्योंकि यहाँ पर ना मैदे का इस्तेमाल हुआ है और ना ही तेल का इस्तेमाल हुआ है। अब इसे हम लोग अच्छे से चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब यहाँ पर डालेंगे हम लोग हरी मिर्च अपने स्वाद के अकॉर्डिंग और कुछ कटे हुए धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने से ना टेस्ट हमारे नाश्ते का बहुत ही अमेजिंग हो जाता है। अब आप जो है इस नाश्ते को बिल्कुल अच्छे से और कंसिस्टेंसी देख रहे हैं, बिल्कुल पतला नहीं है, थोड़ा थिक ही बैटर हमारा तैयार हुआ है। अब आप इसे किसी भी नॉन स्टिक पैन पे, मैंने यहाँ पर चूँकि बच्चों के लिए नाश्ता बना रहे हैं तो थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पैनकेक वाले जो है तवे लिए हैं, लेकिन आप चाहें तो नॉर्मल तवा या पैन पर भी इस नाश्ते को आसानी से बना सकते हैं। बिल्कुल हल्का सा तेल ग्रीस करके इस नाश्ते के घोल को डालेंगे और इसे ढक कर उलट पलट कर गोल्डन होने तक हम लोग सेक लेंगे। ऐसी बहुत सारी हेल्दी और टेस्टी बिल्कुल कम तेल मसालों में बनने वाले नाश्ते, मिठाइयाँ मैंने बहुत सारी जो है वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है। आप एक बार मेरे चैनल पर चेकआउट करें और विज़िट करके देखें कि हमारे जो है नाश्ते, अगर आपको झटपट से कुछ नाश्ता हेल्दी चाहिए तो मैंने ऐसे बहुत सारे नाश्ता को अपलोड किया हुआ है। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो अपने फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इस नाश्ते को अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें, एंजॉय करें। Thank you.